नमस्कार दोस्तों, अलर्ट अलर्ट अलर्ट। मध्य प्रदेश में भारी भयंकर बरसात की गतिविधि और ओले गिरने की चेतावनी जारी की गई। मध्य प्रदेश के अनेक इलाकों पर भारी मौसम में परिवर्तन और यहां पर कोहरा छाए रहेगा, ठंड का प्रकोप बढ़ेगा और भारी मौसम में हलचल देखने को मिलेगी। तो अगर आप भी जबलपुर, कटनी, भोपाल, सीधी, बड़वानी, ग्वालियर, धार, उज्जैन, हरदा, शिवपुरी, मंदसौर, रायसेन, शाजापुर, विदिशा, श्योपुर, अशोकनगर, सतना, गुना, खंडवा, डिंडोरी, होशंगाबाद समेत किसी भी जिले, गांव शहर में रहते हैं मध्य प्रदेश के, तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गांव शहर में रहते हैं। तो दोस्तों मध्य प्रदेश में यहां पर ओलावृष्टि और बरसात को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। बताया जा रहा कि मध्य प्रदेश में आज से मौसम बदलेगा और 22 से अधिक जिलों में अगले तीन दिनों के दौरान बरसात होने की संभावना जताई है। बाकी जिलों पर मौसम थोड़ा शुष्क है। राजधानी यहां पर भोपाल समेत बूंदाबूंदी और तेज तापमान में गिरावट होगी। जिन जिलों में दोस्तों ओले गिर सकते और भारी बरसात की संभावना है ना, वो जिले हैं यहां पर मध्य प्रदेश मौसम विभाग के अनुसार सागर, शहडोल, जबलपुर, नर्मदापुरम, इंदौर, भोपाल संभाग में दिन और रात के तापमान में गिरावट होगी। कुछ जगहों पर ओले भी गिर सकते हैं। आज इंदौर, खरगोन, देवास, खंडवा, बुरहानपुर, हरदा, सीहोर, बैतूल, नर्मदापुरम, रायसेन, नर्मदापुरम के साथ नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, जबलपुर, मंडला, डिंडोरी, अनूपपुर, शहडोल, उमरिया, कटनी और दमुआ, पन्ना, सागर, भोपाल में गरज चमक की स्थिति बनी रहेगी। भोपाल, सागर, ग्वालियर और चंबल संभाग में कोहरा रहेगा और विजिबिलिटी काफी कम होते हुए नजर आएगी। भोपाल मौसम विभाग की मिली ताजा जानकारी के मुताबिक एक दिसंबर की शुरुआत के साथ बरसात का दौर जारी रहेगा और यहां पर दोस्तों दिसंबर की शुरुआत के साथ डिंडोरी, जबलपुर, नरसिंहपुर, नर्मदापुरम, हरदा, बुरहानपुर, अनूपपुर, शहडोल, उमरिया, कटनी, दमोह, विदिशा, रायसेन, सीहोर, भोपाल समेत कई जगहों पर गरज चमक के साथ हल्की से मध्यम बरसात देखने को मिल सकती है। इसी के साथ मौसम में ठंडक भी रहेगा, उतार चढ़ाव भी जारी रहेगा और पूरे के पूरे एमपी में काफी ज्यादा जगहों पर तापमान लुढ़कने वाला है, यानी कि दोस्तों भारी भयंकर तापमान में गिरावट देखने को मिलेगी। प्रदेश के इंदौर संभाग में साथ साथ दोस्तों उज्जैन संभाग के साथ साथ नर्मदापुरम, जबलपुर संभाग में कई जगहों पर पिछले चौबीस घंटों के दौरान बूंदाबूंदी और बरसात रिकॉर्ड की गई और यहां पर कई जगहों पर बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम में ठंडक आई है। ताजा जानकारी के मुताबिक आज से एक नया वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक्टिव होगा, इससे बारिश का दौर और फिर से शुरू होगा। इंदौर, उज्जैन संभाग में बरसात होगी और साथ में चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान देवास, सीहोर, शाजापुर, धार, इंदौर, उज्जैन, राजगढ़, भोपाल समेत अन्य जिलों में गरज चमक के साथ बरसात होने के आसार और मौसम मिला जुला और बदलाव के साथ रिकॉर्ड किया जाएगा। साथ में कई जगहों पर अच्छी खासी बूंदाबूंदी के साथ दोस्तों और भी ज्यादा गिरावट होते हुए नजर आएगी। बादल भी छाए रहेंगे, परिवर्तन होने के आसार है। दस से अधिक जिलों में दोस्तों मूसलाधार बरसात की संभावना काफी अधिक है। कल रात के बाद दोस्तों कई जगहों पर छिटपुट बरसात तो कुछ जगहों पर अच्छी खासी बरसात के साथ मौसम बदला है। नर्मदापुरम, बैतूल, गुना, डिंडोरी, मंडला और छिंदवाड़ा, दमोह में तो दोस्तों ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया है। यहां पर ओले गिरने के साथ तीव्र हवाएं चलने की चेतावनी भी जारी की गई है और भोपाल, जबलपुर, इंदौर समेत उनचालीस जिलों में येलो अलर्ट भी जारी कर दिया है। घने कोहरे के साथ दोस्तों जो है चलते छिटपुट बरसात होगी, कुछ जगहों पर आशंका तेज है। तो आगामी दो से तीन दिनों से लेकर दिसंबर के पहले सप्ताह में भारी ठंड का प्रकोप, बादल छाए रहने, बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम मिला जुला रहने के आसार भी कई जगहों पर देखने को मिलेगा।
इसी के साथ दोस्तों विभिन्न हिस्सों में जो है ना बादलों के वजह के साथ मौसम और ठंडा सोना भी देखने को मिलेगा। और जिन जिलों में दोस्तों, जिन हिस्सों में मध्य प्रदेश में जो है बादल छाए रहेंगे, वो हिस्से है नर्मदापुरम, भोपाल, कटनी, सतना, पन्ना और जबलपुर, सिवनी, मंडला, बालाघाट, छिंदवाड़ा, बैतूल, होशंगाबाद, हरदा, खंडवा, खरगोन, बड़वानी, इंदौर, झाबुआ, अलीराजपुर, उज्जैन, आगर, मंदसौर, नीमच, राजगढ़, गुना, अशोकनगर, शिवपुरी, ग्वालियर, दतिया, भिंड समेत बादलों के अवजह के साथ मौसम में ठंडक है और छतरपुर, सतना, पन्ना, रीवा, सीधी, सिंगरौली, कटनी, दमोह, सागर समेत बादलों के अवजह के साथ मौसम मिला जुला परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ एमपी का मौसम बदलेगा। यानी कि पूरे के पूरे मध्य प्रदेश में अब मौसम में बदलाव होगा। कुछ जगहों पर बरसात की गतिविधियां तेज रहेगी तो कुछ जगहों पर शुक्रवार तक दोस्तों भारी भयंकर बरसात की गतिविधियों के साथ यहां पर अलर्ट जताए जा रहे हैं। और खास करके अब तापमान में भारी गिरावट आने के साथ दोस्तों हाड़ कंपाने वाली और यहां पर विजिबिलिटी काफी कम हो सकती है, यानी कि कोहरा भी काफी अधिक से अधिक देखने को मिलेगा चौबीस घंटों के दौरान। जहां कहीं पर भी बरसात होगी वहां पर दोस्तों कोहरे की चादर देखने को मिल सकती है और यातायात में भी काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए भारी ठंड के समय दोस्तों बिना वजह बिल्कुल घरों से बाहर ना निकले, खास करके बुजुर्ग और बच्चों के लिए दोस्तों मौसम विभाग के द्वारा यह सलाह दी गई है, क्योंकि यहाँ पर बीमारी भी फैलने के खतरे देखने को मिल सकते हैं। वही दोस्तों अब एक एक जिले की बात की जाए तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर जबलपुर में 19, 20, 21 रात के समय तो दिन में 25, 26 पूरे सात दिन बादल छाएंगे, छिटपुट बरसात बादलों के वजह के साथ मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी है। कटनी की बात करें तो कटनी में 19, 20, 21 रात के समय दिन में 26, 27 पूरे तीन दिन हल्की बूंदाबूंदी बरसात की गतिविधियां जारी रहने, मौसम में ठंडक और उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ परिवर्तन देखने को मिल सकता है। राजधानी भोपाल की बात करें तो भोपाल में अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस रात के समय दिन में तेईस, चौबीस पूरे सात दिन बादल छाएंगे, जिसमें तीन दिन हल्की बूंदाबूंदी बरसात की गतिविधियां जारी रहने, मौसम में ठंडक के साथ परिवर्तन और मौसम मिला जुला भी देखने को मिल सकता है। सीधी की बात करें तो सीधी में 19, 20, 21 रात के समय दिन में 26, 27, 28 पूरे चार दिन छिटपुट बरसात बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी है और बादलों के वजह के साथ बरसात की गतिविधियां भी देखने को मिल सकती है। बड़वानी की बात करें तो 21, 22, 23 रात के समय दिन में 26, 27 पूरे सात दिन बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम मिला जुला और बादलों के वजह के साथ बदलाव के साथ ठंडा सोना रहेगा। ग्वालियर में दोस्तों सत्रह, अठारह, उन्नीस रात के समय दिन में छब्बीस, सत्ताईस पूरे सात दिन बादल, शुक्रवार, शनिवार, रविवार को हल्की बूंदाबूंदी बरसात की गतिविधियां जारी रह सकती है, मौसम में ठंडक के साथ मौसम मिला जुला भी रहेगा। धार में दोस्तों पूरे सात दिन बादल छाएंगे, लगभग अधिकतम तापमान पच्चीस के करीब आ चुका है और अगले चौबीस घंटों के दौरान छिटपुट बरसात और मौसम में ठंडक देखने को मिलेगी। यहाँ पर उज्जैन की बात करें तो अठारह, उन्नीस, बीस रात के समय दिन में तेईस, चौबीस तीन दिन छिटपुट बरसात बादल छाएंगे, बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी रहने के आसार है। इसी के साथ हरदा में दोस्तों उन्नीस, बीस, इक्कीस रात के समय तो दिन के समय तीन दिन छिटपुट बरसात होगी, बादल छाएंगे, शनिवार तक बरसात की गतिविधियों के साथ भारी मौसम में बदलाव हो सकता है और मौसम ठंडा सोना भी रहेगा। शिवपुरी की बात करें तो दोस्तों शिवपुरी में जो ना सत्रह अठारह रात के समय दिन में चौबीस पच्चीस पूरे सात दिन बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक है, उतार चढ़ाव जारी और बादलों के वजह के साथ परिवर्तन होगा।
मंदसौर में रात के समय सत्रह अठारह तो दिन के समय चौबीस पच्चीस, पूरे सात दिन बादल छाए रहेंगे। मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन होगा। रायसेन में अठारह उन्नीस बीस रात के समय दिन में चौबीस पच्चीस पूरे सात दिन बादल, तीन दिन छिटपुट बरसात होगी, बादल छाएंगे, बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम मिला जुला और ठंडा सोना रहेगा। शाजापुर में अठारह उन्नीस बीस रात के समय दिन में तेईस चौबीस पूरे सात दिन बादल छाएंगे, तीन दिन छिटपुट बरसात और बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन और मौसम मिला जुला भी रह सकता है और ठंडा सोना रहने के आसार है। विदिशा की बात करें तो अठारह उन्नीस बीस रात के समय दिन में चौबीस पच्चीस तीन दिन बादल, छिटपुट बरसात होगी, मौसम में ठंडक रहेगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा और बादलों के अवधि के साथ बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम मिला जुला रहेगा। श्योपुर की बात करें तो अठारह उन्नीस बीस रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस पूरे सात दिन बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन होगा। अशोकनगर में सोलह सत्रह अठारह उन्नीस रात के समय दिन में चौबीस पच्चीस पूरे सात दिन बादल, अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान छिटपुट बरसात हो सकती है, मौसम में ठंडक के साथ मौसम मिला जुला रहेगा। सतना की बात करें तो उन्नीस बीस इक्कीस रात के समय दिन में सत्ताईस अट्ठाईस तीन दिन बादल, छिटपुट बरसात होगी, मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी और मौसम मिला जुला भी रह सकता है और बादलों के अवधि के साथ बदलाव के साथ तीन दिन दोस्तों बरसात की गतिविधियां देखने को मिल सकती है। इसी के साथ मौसम में ठंडक के साथ परिवर्तन होते हुए भी नजर आ सकता है। वही दोस्तों यहाँ पर गुना की बात करें तो सत्रह अठारह रात के समय दिन में चौबीस पच्चीस बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी और मौसम मिला जुला भी रह सकता है और उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ मौसम ठंडा सोना भी देखने को मिलेगा। वही दोस्तों यहाँ पर खंडवा की बात करें तो 19-20 रात के समय दिन में 25-26 बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और मौसम मिला जुला रहेगा और बादलों के वजह के साथ परिवर्तन भी देखने को मिल सकता है और मौसम ठंडा सोना भी रहेगा। वही दोस्तों यहाँ पर काफी ज्यादा जगहों पर बताया जा रहा है कि डिंडोरी में सत्रह अठारह रात के समय तो दिन के समय दोस्तों तेईस चौबीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम मिला जुला और बादलों के वजह के साथ बदलाव देखने को मिल सकता है। इसी के साथ होशंगाबाद का मौसम बदलेगा, उतार चढ़ाव जारी है, यहाँ पर भी दोस्तों तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और मौसम मिला जुला रहेगा और बादलों के वजह के साथ बदलाव होते हुए नजर आ सकता है। वही दोस्तों सिंगरौली में उन्नीस बीस रात के समय तो दिन के समय सत्ताईस अट्ठाईस के करीब तापमान रहेगा, तीन दिन हल्की बूंदाबूंदी बरसात की गतिविधियां जारी, मौसम में ठंडक के साथ यहाँ पर भी मौसम मिला जुला और परिवर्तन रिकॉर्ड किया जा सकता है और यहाँ पर ठंडा सोना रहने के आसार भी देखने को मिल सकता है। वही दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि पूरे के पूरे जो ना उमरिया का मौसम बदलेगा, बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और मौसम मिला जुला रहने के साथ तीन दिन बूंदाबूंदी देखने को मिल सकती है। वही दोस्तों रतलाम की बात करें तो अठारह उन्नीस बीस रात के समय दिन में चौबीस पच्चीस छब्बीस पूरे सात दिन बादल छाए रहेंगे। राजगढ़ में दोस्तों रात के समय अठारह उन्नीस दिन में चौबीस पच्चीस शुक्रवार को बूंदाबूंदी होगी। देवास में तीन दिन बूंदाबूंदी बरसात की गतिविधियां जारी रहेगी। छतरपुर में तीन दिन छिटपुट बरसात बादल छाए रहेंगे। अलीराजपुर में उन्नीस बीस रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस बादल छाए रहेंगे। बुरहानपुर में तीन दिन छिटपुट बरसात मौसम ठंडा रहेगा। भिंड में पूरे सात दिन बादल छाए रहेंगे। सागर में तीन दिन छिटपुट बरसात बादलों की वजह जारी रहेगी। नीमच में पूरे सात दिन बादल छाए रहेंगे। दतिया में बादलों की वजह के साथ मौसम ठंडा सोना रहेगा। पन्ना में दोस्तों तीन दिन छिटपुट बरसात, सीहोर में तीन दिन बरसात की गतिविधियां जारी रहेगी। रीवा में अच्छी खासी बरसात हो सकती है तीन दिन। सिवनी में तीन दिन बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम ठंडा रहेगा। शहडोल, दमोह, टीकमगढ़, झाबुआ में मौसम बदलेगा। इंदौर में बादलों के वजह के साथ बरसात की गतिविधियां। मुरैना में बादल छाए रहेंगे। नरसिंहपुर में बादलों की वजह जारी है। बालाघाट में बादल छाए रहेंगे। छिटपुट बरसात मंडला, छिंदवाड़ा, बैतूल, अनूपपुर, आगर, निवाड़ी समेत पूरे के पूरे मध्य प्रदेश में शुक्रवार तक बूंदाबूंदी और उतार चढ़ाव जारी रहने के आसार है। अगर आप भी एमपी में रहते हैं तो कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं, कमेंट करके जरूर बताना।